तो दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग स्विगी ऐप के बारे में जानते होंगे और वहाँ से फूड ऑर्डर करते होंगे। कुछ लोग रेगुलर यहाँ पे इंस्टामार्ट से भी अपने घर के ग्रोसरी सामान वगैरह मंगाते होंगे। तो आपको मैं बताऊँ, यहाँ पे एच बैंक का स्विगी को ब्रांडेड credit card जरूर से ले लेना चाहिए आपकी सेविंग को बढ़ाने के लिए। तो इस वीडियो में इसी कार्ड के बारे में बात करूंगा, आपको बताऊंगा इस एच बैंक के स्विगी कार्ड को आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, कहाँ से अप्लाई करना है, कहाँ से आप अप्लाई करोगे कि आपको ये कार्ड अप्रूव होके मिल जाए, मेरा कार्ड कितने टाइम में अप्रूव हुआ, क्या क्या प्रोसीजर थे, कितने दिन में ये डिलीवर हुआ मेरे एड्रेस पे, साथ ही अनपैक करके भी कार्ड को दिखाऊंगा, बाकी सारे फीचर्स या फिर बेनिफिट्स सब कुछ आपको चार्जेस वगैरह बताऊंगा। तो वीडियो के साथ बने रहना, वीडियो को जरूर से एक लाइक देना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो।
तो इस कार्ड को अप्लाई करने के मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, जिनमें से दो टाइप के लोग हैं। एक तो जो सैलरीड हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड है, जो या तो आईटीआर फिल करते हैं या फिर उनके पास सैलरी स्लिप है, तो वो लोग ये कार्ड को कैश करो की वेबसाइट से अगर अप्लाई करते हैं तो वहां से उनका कार्ड इजीली अप्रूव हो जाएगा। और साथ ही उनको कार्ड के साथ जो बेनिफिट मिल रहे हैं वो तो मिलेंगे ही, यहाँ अलग से कैशकरो की तरफ से आपको वन थाउजेंड का अमेजोन गिफ्ट वाउचर भी मिल जाएगा, जिसको आप शॉपिंग वगैरह में यूज कर सकते हैं। अब जो दूसरा तरीका है वो ऐसे लोगों के लिए है जिनके पास एच डी एफ सी बैंक का ऑलरेडी कोई credit card है, डेबिट कार्ड है या बैंक अकाउंट है, उनका क्रेडिट स्कोर अच्छा है, सिबिल वगैरह अच्छा है और वो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, पर उनके पास आईटीआर नहीं है, ना तो सैलरी स्लिप है। तो इस केस में आपको ये कार्ड अगर पाना है, अप्रूव होना है, तो इस कार्ड को आपको स्विगी ऐप के थ्रू जाके अप्लाई करना है। वहां से मैक्सिमम चांस है कि आपको ये कार्ड अप्रूव होके मिल जाएगा। तो मैंने इसे स्विगी ऐप से अप्लाई किया था, वहां से मुझे ये कार्ड मिला है। चलिए सारे कुछ प्रोसीजर स्विगी ऐप पे कैसे करते हैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे ही स्विगी ऐप पे आप जाते हो, यहाँ नीचे आपको एक credit card का ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर अपने अकाउंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे swiggy H D F C bank credit card का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे इस credit card के बारे में सारे बेनिफिट्स, क्या चार्जेज हैं, कितने परसेंट आपको यहाँ पे क्या कैशबैक मिलेगा, सारी चीजें यहाँ पे मिलेंगी। तो चलिए सबसे पहले इसके सारे बेनिफिट्स, फीस वगैरह बता देता हूँ। तो स्विगी पे जो भी आप ट्रांजेक्शन करेंगे, चाहे वो फूड डिलीवरी हो या फिर ग्रोसरीज हो, उन सब पे आपको टेन परसेंट तक का कैशबैक मिलेगा, जो कि पर महीने आप पंद्रह सौ रुपए तक का कैशबैक कमा सकते हैं। बाकी पाँच परसेंट तक का कैशबैक इनके वन थाउजेंड प्लस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म या फिर ऐप पे आपको मिल जाएगा, जिनमें से अमेजोन, ओला, मंत्रा, फ्लिपकार्ट ये सब हैं। इसमें भी आप पंद्रह सौ रुपये पर महीने का कैशबैक अर्न कर सकते हैं। इसके अलावा एक परसेंट का कैशबैक बाकी सारे अदर ट्रांजैक्शन पे आपको मिलेगा। इसमें जो कैपिंग है वो पाँच सौ रुपये पर मंथ की कैशबैक आप अर्न कर सकते हैं। वेलकम बेनिफिट की बात करें तो तीन महीने का आपको स्विगी वन का मेंबरशिप मिलता है, जिसकी प्राइस ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए है। कार्ड को एक्टिवेट करने के बाद इसे आप रिडीम कर सकते हैं, आगे मैं आपको दिखाऊंगा। इतना ही नहीं, यहाँ पे कुछ बोनस बेनिफिट्स भी मिलते हैं, क्योंकि ये मास्टर कार्ड वेरिएंट है। यहाँ पे premium golf club access world wide और बारह free golf lesson per year आपको मिलेगा। इसके बाद फ्री स्टे एंड डाइन, ये भी सुविधा मिलती है, और अगोटा डिस्काउंट, जिसपे कि बारह परसेंट तक का instant discount world wide hotel पे आपको मिल जाएगा अगोटा पे। अब आ जाए इसके चार्जेज और फीस वगैरह के, तो कार्ड की फीस हमारी ज्वाइनिंग की है 500, एनुअल फीस भी 500 है, जिसको अगर आपको वेव ऑफ करना है तो दो लाख का अगर स्पेंड करते हो पर ईयर, ये भी फीस आपकी वेव ऑफ हो जाएगी।
अब किन चीज़ों पे यहाँ पे कैशबैक नहीं मिलता तो सेम कहानी है, rent, utility bill, fuel, insurance, EMI, jewellery, government spends, wallet load, ETC, इन चीज़ों पे आपको कैशबैक नहीं मिलेगा, तो ये चीज़ ध्यान में रखना। मंथली कैशबैक लिमिट मैंने आपको सारी बता ही दी, यहाँ पे लिस्ट दी हुई है। ओके, नेक्स्ट करते हैं इसे अप्लाई। अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं। Lightning fast application process, faster than your noodles can cook. यहाँ पे कुछ स्टेप्स दिए हुए हैं जिनमें से सबसे पहले हमें पैन कार्ड नंबर डालना है। कंटिन्यू कार्ड एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है जो कि आपके पैन कार्ड से जुड़ा हुआ है और आधार कार्ड से। उसके नीचे आपको अपना पैन कार्ड डाल देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करना है। टर्म्स ऑफ सर्विस इसको एग्री करके आगे बढ़ना है। नाउ एक ओटीपी आपके नंबर पे जाएगा, आपके रजिस्टर्ड नंबर पे, उसको यहाँ पे डाल के वेरीफाई करना है। तो ये देखिए ओटीपी आ गई है, डाल देता हूँ और कर देते हैं वेरीफाई। ये देखिए नेक्स्ट पेज पे आ गए हैं और अगला स्टेप है फिल इन योर डिटेल्स, करते हैं कंटिन्यू। यहाँ पे आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर वगैरह यहाँ पे ले लेगा। आपको जस्ट यहाँ पे अपने माता का नाम पूरा डाल देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका ये करंट लोकेशन का एड्रेस जो यहाँ पे HDFC bank पे सेव्ड है वो यहाँ पे शो हो जाएगा, तो उसको आप चेंज भी कर सकते हो आगे। अभी हम करते हैं नेक्स्ट। आर यू श्योर का एक टैब आएगा, इसको कर देना है येस। अब यहाँ आगे अगर आपको एड्रेस चेंज करना है जहाँ पे ये कार्ड डिलीवर होगा तो स्विगी ऐप पे जो आपका एड्रेस है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे एक एड्रेस डाल सकते हैं। उसके लिए आपको शायद केवाईसी करनी होगी। तो मेरा एड्रेस यहाँ पे सेलेक्टेड है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पे पूछेगा कि ये जो आपका एड्रेस है वो आपके आधार कार्ड पे है, तो हाँ मेरे केस में है, करते हैं कंफर्म। नेक्स्ट आपका एम्प्लॉय डिटेल मांगेगा, तो यहाँ पे मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। नेक्स्ट आपको अपने कंपनी का नाम डालना है तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। रोल आपका क्या है, यहाँ पे मैं ओनर डाल रहा हूँ या फिर ओनरशिप तो ये नहीं ले रहा है, तो यहाँ पे आपको प्रोपराइटर डालना है और उसको सेलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट आपका वर्किंग ईमेल एड्रेस डाल देना है और आपका एनुअल इनकम डाल देना है। जो आपका एक्चुअल इनकम है उससे आप आधा एक लाख बढ़ा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्लिक करना है। ना अभी ये जितने भी डिटेल आपने यहाँ पे डाले हैं ये आपके बैंक से लेकर आपके सिविल स्कोर सारी कुछ चीज़ें यहाँ पे अंदर ही चेक हो जाएंगी और थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा, आपको वेट करना है। और जो भी रिजल्ट होगा अगर आपको ये कार्ड अप्रूव होकर मिल जाएगा तो यहीं पे शो कर जाएगा। और ये देखिए मेरा कार्ड यहाँ पे अप्रूव होके शो हो गया है, मतलब कि ये कार्ड मैक्सिमम चांस है कि अभी हमें मिल जाएगा। जो लिमिट है वो चालीस हज़ार है, जो मेरा करंट यहाँ पे HDFC bank का credit card है उतना ही लिमिट यहाँ पे शो कर रहा है। और अभी इसकी लिमिट फाइव थाउजेंड रहेगी और पाँच दिन के बाद जो हमारी मेन लिमिट है उस पर ये सेट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप है KYC with HDFC bank. तो क्लिक करते हैं कंप्लीट योर KYC पे। तो इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक डिजिटल KYC एक इन पर्सन। तो हम यहाँ पे डिजिटल सेलेक्ट करेंगे जरूर। अभी हम HDFC bank के ऑफिशियल वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो गए हैं। यहाँ पे आधार कंसेंट मांग रहा है, कर देते हैं एग्री पे क्लिक। नाउ यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। अगेन एक ओटीपी आपके नंबर पे आएगी, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद उसको यहाँ पे डाल के वैलिडेट कर देना है। अब ये जो सारे प्रोसेस आपको बता रहा हूँ, यही सेम प्रोसेस अगर आप कैश करो से कर रहे हैं तो एप्लीकेशन को फिल करने के सारे प्रोसेस ऐसे ही होंगे कैश करो के थ्रू भी। और ये हो गया कंप्लीट। अभी नेक्स्ट स्टेप में हमें करना है वीडियो के वाई सी, मतलब सारे स्टेप ही पूरे करने हैं। अब इसको करने के लिए यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं जिनमें से आपको बता दूं, आपका फिजिकल पैन कार्ड मतलब ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, एक व्हाइट पेपर और पेन होना चाहिए, आपसे साइन करवाएंगे, और ठीक ठाक कनेक्शन और बैकग्राउंड में शोर शराबा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं टर्म एंड कंडीशन पे अगेन और अपनी वीडियो के वाई सी को स्टार्ट करते हैं। आपको वेट करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, किस लैंग्वेज में आपको के वाई सी अपनी वीडियो वाली करानी है। सारी ही परमिशन, माइक्रोफोन और लोकेशन वगैरह को आपको दे देना है। आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा फ्रंट वाला। कुछ और रिक्वायरमेंट यहाँ पे चेक हो रही है और अभी एक एजेंट यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। ये देखिए थोड़ी देर ही वेट करने के बाद एक एजेंट यहाँ पे कनेक्ट हो गया है और वो सारे स्टेप आपको बताएगा क्या चीज़ें आपको कैसे करनी है, आपने ऑलरेडी किया ही होगा तो कर लेना। आपका वीडियो के वाई सी यहाँ पे कुछ देर में ही कंप्लीट हो जाएगा और कुछ इस तरीके का आपको एक स्क्रीन दिख जाएगा जहाँ पे लिखा हुआ है आपका एप्लीकेशन सबमिट हो गया एच डी एफ सी बैंक में और यहाँ पे आपको एस एम एस मिल जाएगा कि आपका जो एप्लीकेशन है अप्रूव हुआ है या नहीं, आठ से नौ दिन में, जो कि लंबा टाइम है। और हाँ, ये चीज़ सही भी है, एच डी एफ सी बैंक किसी भी कार्ड को अप्रूव करने में कुछ ज़्यादा ही लंबा टाइम लेता है, तो आपको ठीक ठाक यहाँ पे वेट करना होगा। मुझे बताऊं तो लगभग दस से ग्यारह दिन लग गए थे कार्ड को अप्रूव होने में, तो टाइम काफ़ी लगता है। वापस अगर स्विगी ऐप में जाके हम यहाँ पे स्टेटस चेक करते हैं तो वही सेम चीज़ दिखाई जाती है। तो फाइनली यहाँ पे दस से बारह दिन के बाद मेरा कार्ड यहाँ पे अप्रूव हुआ, देख सकते हैं एस एम एस आ गया है। और उसके बाद जब मैं स्विगी ऐप पे वापस आया, यहाँ पे ऊपर ही एक्टिवेट नाउ का ऑप्शन आ गया, इस पर क्लिक करके चलिए करते हैं इसको एक्टिवेट। और ये देखिए कांग्रेट्स, हमारा कार्ड यहाँ पे शो हो गया, मतलब अप्रूव हो गया, वो चीज़ यहाँ पे लिख के आ गई है। और नीचे लिखा हुआ है कि आपका कार्ड सात दिन के अंदर आपके पास फिजिकल कार्ड मतलब डिलीवर हो जाएगा। नेक्स्ट नीचे लिखा हुआ है एक्टिवेट कार्ड, तो इस पर क्लिक करते ही थोड़ा सा ये लोडिंग लेगा और हम चले जाएंगे अपने एच डी एफ सी बैंक के माई कार्ड वाले जैसे इंटरफेस पे। यहाँ पे आपको वही सारे कुछ ट्रांजैक्शन वगैरह एनेबल कर देने हैं, जिनमें से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, स्पेंडिंग, अभी करंट जैसे कि मैंने बताया था लिमिट जो है वो पाँच हज़ार रहेगा पाँच दिन तक, उसके बाद जो चालीस हज़ार हमारी लिमिट है, मतलब मेन जो लिमिट है वो हमें मिल जाएगी। बाकी कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन वगैरह मैं एनेबल कर देता हूँ, इंटरनेशनल बंद। उसके बाद इसको अपडेट पे क्लिक करूँगा, एक ओ टी पी आएगा, उसको यहाँ पे डाल देना है और कर देना है सबमिट। उसके बाद ये देखिए सक्सेसफुली अपडेटेड, मतलब कि कार्ड जब ये चीज़ आप सेटिंग कर देते हो तो मतलब आपका कार्ड भी एक्टिव हो जाता है। अब आपका कार्ड यूज करने के लिए रेडी है। तो हमारा कार्ड अभी एक्टिव हो गया है। और वापस अगर उस इंटरफेस पे कार्ड वाले सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पे मैनेज कार्ड के भी ऑप्शन मिल जाता है। नीचे यहाँ पे वेलकम बेनिफिट के रूप में तीन मंथ का हमें स्विगी वन मेंबरशिप मिलता है, तो इसको क्लिक कर लेते हैं एक्सटेंड मेंबरशिप, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी लाइट वाला वर्जन है मेंबरशिप का, तो ये थोड़ा सा लोड लेगा और यहाँ पे हमारी मेंबरशिप अपडेट हो गई है।
ये देखिए यहाँ पे एक्टिव दिखा रहा है। और हाँ, कार्ड को एक्टिव करने के बाद अपना वर्चुअल कार्ड भी आप यूज कर सकते हो, उसके लिए एक लिंक आती है। और फिजिकल कार्ड की बात करें तो दो से तीन दिन के बाद ही कार्ड एक्टिव होने के बाद फिजिकल कार्ड मेरे एड्रेस पे यहाँ पे देख सकते हैं डिलीवर हो गया, उसका एसएमएस आप सामने आपकी स्क्रीन पे देख सकते हैं। और ये देखिए कुछ इस तरीके से कार्ड पैक होके हमारे पास आ गया है। ओपन करके आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे हमें वेलकम कार्ड मिलता है और ये हमारा एक्चुअल मेन फिजिकल कार्ड, काफ़ी कूल सा swiggy H D F C bank credit card. अब सेकंड वेलकम बेनिफिट की बात करें तो इसमें हमें पाँच सौ रुपये का जो ज्वाइनिंग फीस है वो हमें अमेजोन गिफ्ट वाउचर के रूप में मिलता है। तो देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन पे थोड़ा सा टाइम लगा है, तीस दिन का टाइम लगभग लगा है, मतलब जो बिल जनरेट होगी उस टाइम ही आपको ये मिलेगा। देखिए यहाँ पे डेट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। साथ ही आपको बता दूं, मैंने ये कार्ड कुछ महीने पहले अप्लाई किया था, उस टाइम इस कार्ड का जो कैशबैक है वो स्विगी मनी के रूप में मिला करता था। और अभी यहाँ पे काफ़ी अच्छा चेंज हुआ है, जिससे कि आपका जो कैशबैक है वो एक्चुअल कैशबैक की तरह आपके कार्ड में ही मिल जाएगा, मतलब उतना आपको बिल पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं कैशबैक जस्ट गॉट बेटर। एक और काफी अच्छा ऑफर यहाँ पे क्रीड पे चल रहा है इस कार्ड के लिए, मतलब इस कार्ड का जो बिल पेमेंट अगर क्रीड के थ्रू आप करते हैं तो ढाई सौ रुपए तक का आपको कैशबैक मिल जाएगा। तो आपके सामने मैं दिखाऊं, मुझे यहाँ पे इतना बिल पेमेंट करना है इस कार्ड का, और जैसे यहाँ पे पे मैं करता हूँ और जैसे कि क्रीड ऐप पे आपको स्पिन करने का ऑप्शन मिलता है, ये देखिए डायरेक्ट फिफ्टी रुपीज़ हमारे अकाउंट में ऐड हो गए। ऐसे ही आप पाँच बार बिल पेमेंट करोगे तो आपको टोटल ढाई सौ रुपये का कैशबैक मिल जाएगा हर बिल पेमेंट पे। पता नहीं अभी ये ऑफर चल रहा है या नहीं, पर जब मैंने ये कार्ड अप्लाई किया था उस टाइम ये ऑफर चल रहा था। तो बहुत सारे बेनिफिट हैं इस कार्ड के, आप बिल्कुल से इसे अप्लाई करो और इंजॉय करो। नाउ नेक्स्ट दूसरा ऑप्शन बता दूं, कैश करो से अगर आपको अप्लाई करना है, आपके पास आईटीआर या फिर सैलरी स्लिप वगैरह है, क्रेडिट स्कोर अच्छा है, तो आपको कैश करो के ऐप में जाना है और यहाँ होम स्क्रीन पे आपको एक बैंकिंग का टैब मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे जितने भी credit card हैं ऑफर के साथ सब कुछ दिखेंगे। यहाँ पे आपको नीचे मिल जाएगा swiggy H D F C bank card, इस पर क्लिक करना है और क्लिक कर देना है earn up to one thousand reward वाले बटन पे। यहाँ से अगर ये कार्ड आप अप्लाई करते हैं और आपका कार्ड फ्यूचर में अप्रूव होता है, जो कि बिल्कुल होगा अगर आपके पास आईटीआर या फिर सैलरी स्लिप है, क्रेडिट स्कोर आपका अच्छा है, तो हंड्रेड परसेंट आपका कार्ड अप्रूव हो जाएगा। बाकी same detail, mobile number, PAN card वगैरह डाल के जैसे मैंने ऑलरेडी आपको दिखाया, स्टेप सारे सेम होंगे। वहां से करते हुए आपका कार्ड अप्रूव होगा तो आपको वन थाउजेंड रुपए का अमेजोन वाउचर एक्स्ट्रा मिल जाएगा, मतलब पाँच सौ रुपए वो और एक हजार रुपए ये, और ये घटता बढ़ता रहता है, कई बार दो हजार रुपए, पंद्रह सौ रुपए कैश करो आपको देता है। तो बिल्कुल से आप कैश करो से अप्लाई करो ज्यादा बेनिफिट उठाने के लिए, नीचे लिंक दे दूंगा, वहां से जाके अप्लाई करना। तो दोस्तों यहाँ पे जितना हो सका मैंने सारा कुछ बता दिया है, दिखा दिया है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन अभी आपके मन में है तो बिल्कुल से नीचे पूछ सकते हैं। और वीडियो को जरूर से लाइक करना, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो को बनाने में। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना हर तरीके के हेल्पफुल वीडियोस के लिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see you again, bye bye.